दोस्तों, बिहार में आंगनवाड़ी सेविका और सहायिका की भर्ती को लेकर वेबसाइट जो है जारी कर दिया गया है। साथियों, मैं आपको बता दूं, अप्लाई को लेकर इन्होंने लिंक भी जारी कर दिया है और साथ में ये भी पता चल जाएगा आपको कि किस ज़िले में कितनी भर्तियां हैं, उसकी भी डिटेल यहां पर जारी कर दिए गए हैं। मैं पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि आंगनवाड़ी सेविका सहायिका की भर्ती के लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, इसमें क्या पात्रता होती है, आपकी उम्र क्या होगी, चयन प्रक्रिया किस प्रकार होगा, किस जिले में कितनी भर्तियां हैं वो कैसे देख पाएंगे, कहाँ के लिए आवेदन कब स्टार्ट हो रहे हैं, ये पूरी जानकारी साथियों इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। इस वीडियो को आप ध्यानपूर्वक अंत तक देखिएगा, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे भी इस प्रकार की जो भी अपडेट होगा मैं आपको देने का काम करूंगा। और हमारे साथ Whatsapp Channel टेलीग्राम से जरूर जुड़िए, जहां पर हर एक अपडेट की जानकारी जो है आपको मिलती रहेगी। यहां पर देखेंगे महत्वपूर्ण घोषणा में आपको एक पॉपअप चलता हुआ मिलेगा। समेकित बाल विकास सेवाएं के अंतर्गत आंगनवाड़ी सेविका सहायिका के पद के लिए आवेदन करने को लेकर ये पोर्टल लाइव किए गए हैं। इसमें बताया गया है कि सर्वर पर अत्यधिक लोड के कारण अंतिम दिन जो फॉर्म आप भरने से, सबमिट करने से चूक सकते हैं, इसलिए जितनी जल्दी हो सके अंतिम तिथि की प्रतीक्षा न करते हुए फॉर्म को जरूर जमा कर दीजिए। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है कि सभी प्रमाण पत्रों को सक्षम पदाधिकारी द्वारा सत्यापित किया जाएगा। यदि फर्जीवाड़ा पाया गया तो उम्मीदवारिता जो आपकी है वो रद्द की जाएगी और आपके विरुद्ध जो है कानूनी कार्रवाई भी शुरू की जाएगी। तो गलत जानकारी बिल्कुल भी नहीं देनी है। इसके अलावा ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है ये 18 दिसंबर 2024 शाम 5 बजे तक रखे गए हैं। बाकी इन्होंने बताया है कि विज्ञापन देखने के लिए यहाँ क्लिक करें, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी लिंक है, विज्ञापन देखने के लिए यहाँ क्लिक करें, जिस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जिला की जानकारी आपको देखने को मिलेगा। साथियों, आंगनबाड़ी भर्ती को लेकर कई बार मैंने अपडेट आपको दिया है कि आंगनबाड़ी भर्ती जो है सेविका सहायिका का पदों पर बिहार के सभी जिला में होनी है। अभी देखेंगे यहाँ पर कुल 11 जिला के इन्होंने नाम बताया है, कई बार उसी जिला को रिपीट भी किया गया है। तो इन जिला में भर्ती को लेकर अपडेट दिए गए हैं और बिहार के मैंने बताया है कि हर जिला में भर्ती होगी तो आपको उसका भी नाम यहाँ पर ऐड होता हुआ देखने को मिलेगा। इस वेबसाइट पर आना कैसे है तो इसके लिए आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करेंगे, गूगल में टाइप करेंगे Online update stm या वेबसाइट मिलेगा, इससे आपको ओपन करना है और नीचे देखेंगे लेटेस्ट जॉब में ही मिलेगा बिहार आंगनवाड़ी भर्ती 2024, जिस पर क्लिक करेंगे पूरी जानकारी आपको यहाँ पर आंगनवाड़ी भर्ती को लेकर बताई गई है, जिसको आप एक बार अपने स्तर से ज़रूर देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पर मैं आपको कुछ बता दूं, जैसे क्वालिफिकेशन क्या होंगे, तो सेविका वाले जो पद है साथियों, इसमें नए बदलाव के मुताबिक अब सेविका वाले पद पर अप्लाई करने के लिए कम से कम आपको बारहवीं पास होनी चाहिए। पहले इसमें मैट्रिक रखा जाता था। वही सहायिका के लिए बात की जाए तो अभी नए बदलाव के अनुसार इसमें दसवीं चाहिए, पहले इसमें आठवीं पास से रखे जाते हैं। डॉक्यूमेंट इसमें जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, कोई विधवा है तो विधवा प्रमाण पत्र, दिव्यांग प्रमाण पत्र, फोटो और आपको योग्यता प्रमाण पत्र देने की अपडेट जरूरी होगी। कई बार पेपर के माध्यम से अपडेट दिए गए थे कि 2000 आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की चयन प्रक्रिया बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। तो फाइनली अब जो है आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की भर्ती आ भी चुकी है। मैं पूरी अपडेट अभी आपको बताऊंगा भी। जैसे इसमें एज जो होगा मिनिमम 18 साल, मैक्सिमम जो होगा 35 साल होगी। इसमें आवेदन करने के लिए website पर जाकर आपको आवेदन करना है। हर जिला के लिए एक ही website लाइव की गई है जहां से सभी जिला का आवेदन होगा। सिलेक्शन प्रोसीजर जो होगा साथियों, इसमें आपके नंबर के आधार पर ही चयन प्रक्रिया होगी। अप्लाई का लिंक यहाँ पर दिया गया है, आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएंगे और यहीं पर देखिए फॉर्म भरने के लिए आपको एक लिंक दिया गया है क्लिक here to register का, जिस पर आपको क्लिक करना है। जब यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे अभी विज्ञापन संख्या आपको ये सेलेक्ट नहीं होगा और आवेदित पद का नाम यहाँ पर सेलेक्ट नहीं होगा। ऐसा क्यों हो रहा है साथियों, मैं आपको बता दूं कि देखिए ये भर्ती जो है बिहार के मैंने बताया है कि हर जिला में होने वाली है और हर जिला के लिए जैसे ही अप्लाई होगा तो यहाँ पर आपको आरंभ की तिथि यानी कब से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है वो तिथि आपको पता चल जाएगी। साथ में इसका क्या अंतिम तिथि रहेगा वो पता चलेगा, क्योंकि हर जिला के लिए अलग अलग अंतिम तिथि रखी जाएगी। साथ में जहां पर विज्ञापन जारी कर दिया गया है, है वहां पर विज्ञापन संख्या इस प्रकार देखने को मिलेगा, जहां नहीं जारी किया गया जीरो आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए पता कैसे करेंगे, मान लीजिए आपके जिला यहाँ पर शो कर रहे हैं तो आप पता कर सकते हैं कि आपके ज़िले में जो भर्तियाँ आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की होगी वो कितनी होगी, किस वार्ड में कहाँ सीटें खाली हो, सारी जानकारी देखेंगे। इसके लिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं रिक्तियाँ विवरण देखें, जिस पर आपको क्लिक करना है, जिसमें उस जिला का नाम मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे जो भी आपकी परियोजना होगा उसका भी नाम मिलेगा, पंचायत का नाम मिलता है, वार्ड का नाम मिलता है, आंगनबाड़ी केंद्र का जो नाम है वो देखने को मिलता है और जो भी केंद्र है उसका कोड मिलता है और यूनिक कोड भी मिलता है। यहाँ पर भर्ती होने वाली है। अब नीचे आएंगे तो कुल मिलाकर देखेंगे इन जिला में जो बेगूसराय है यहाँ पर अंठानवे सीटों पर भर्ती होगी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के पद पर। इसी अनुसार मैं शिवहर का देखता हूँ तो शिवहर में भी जो भर्तियाँ है करीब 35 पद पर होगी सेविका सहायिका का और केंद्र वार्ड ये सारी जानकारी, पंचायत ये पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, आप इसको अभी से ही चेक कर पाएंगे। तो इन्होंने पूरी प्रक्रिया के लिए पोर्टल को इन्होंने लाइव कर दिया है, डिजाइन कर दिया है। बाकी अप्लाई को लेकर अभी जो है इन्होंने आवेदन की तिथि जो है जारी नहीं किया है, इसलिए अभी लिंक तो आया है लेकिन जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो अभी थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। समय समय पर मैंने जो लिंक दिया है online update S T M.
इन का, वहाँ से आकर आप जानकारी को चेक कर सकते हैं। बाकी लिंक एक्टिव होगा तो मैं एक डिटेल वीडियो लाऊंगा कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के लिए कैसे अप्लाई करेंगे। अभी हाल ही में आपने देखा होगा आंगनबाड़ी में सुपरवाइजर की भर्ती अभी चल रही है, जिस पे मैंने वीडियो भी बनाया था, आपने देखा भी होगा। उसका भर्ती चल रही है, हमें लगता है हो सके उसका भर्ती जब समाप्त हो तो इसका लाइव हो, ऐसा भी हो सकता है। नहीं तो जैसे जैसे मान लीजिए जिला यहाँ पर ऐड होती जाएगी तो कई सारे जिला जब यहाँ पर ऐड हो जाएगी जहाँ भर्तियाँ होनी है, फिर पोर्टल लाइव होगी, क्योंकि भर्तियाँ को लेकर हर जिला का रोस्टर क्लियरेंस जो है वो तैयार किया जा रहा है और उनको यहाँ पर ऐड किया जा रहा है। तो आपको हो सकता है थोड़ा सा समय आपको लग भी सकता है। बाकी अभी आप पता कर सकते हैं कि इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपको देने की आवश्यकता होगी। वो सारी जानकारी के लिए आप यहाँ पर देखिए यूजर मैनुअल इन्होंने दिया है, जिस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें इन्होंने फॉर्म भरने को लेकर सारा जानकारी दिया है। जैसे विज्ञापन संख्या चयन करेंगे, पद का नाम जैसे सेविका या सहायिका के लिए अप्लाई करना है, अपना नाम हिंदी में इंग्लिश में लिखना है, जन्म तिथि, उसके बाद ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, अपना लिंक। ध्यान ये रखिएगा कि ये भर्ती सिर्फ महिलाओं के लिए रहेगी, जो नेशनलिटी है भारतीय रहेगा, स्टेट आपका रहेगा, जो डिस्ट्रिक्ट रहेगा वो ब्लॉक, पंचायत, ये सारी जानकारी देनी है। वार्ड नंबर, आधार नंबर डालकर कैप्चा कोड डालकर आप रजिस्टर करेंगे। उसके बाद इस प्रकार आपका आईडी पासवर्ड क्रिएट होगा, जिसको आपको संभाल कर अपने पास रखना है और उसी यूजर आईडी को डालकर यहाँ से गेट OTP करेंगे, OTP आएगा, कैप्चा कोड को डालकर आप लॉगिन करेंगे। फिर आपको फॉर्म जो है यहाँ पर बताया गया है कि व्यक्तिगत जानकारी भरने के बाद शैक्षणिक योग्यता देनी है, दस्तावेज देनी है, फोटो सिग्नेचर देनी है, फिर आवेदन का प्रिंट आप देख सकते हैं। तो मेन मैं बताता हूँ कि डॉक्यूमेंट क्या लगेगा, बाकी अप्लाई जब स्टार्ट होगा तो उस दिन तो वीडियो मिलेगा ही। देखिए इसमें आपको सबसे पहला चीज़ है कि मैट्रिक की जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है उसको देने की ज़रूरत होगी, जो डेट ऑफ बर्थ वेरीफाई के लिए मांगा जाएगा। तो बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि उनका मैट्रिक का मार्कशीट तो होता है, देखिए मार्कशीट अलग से बोला गया और सर्टिफिकेट अलग से, तो उनके पास ये ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं होता। तो जहाँ से मैट्रिक किया है आप जाकर स्कूल से उसे ले लीजिएगा, ये भी आपको लगेंगे। आपकी मार्कशीट मैट्रिक के लगेगी, इंटर का जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है वो आपको देने पड़ेंगे और मार्कशीट यहाँ पर देने होंगे। ग्रेजुएशन कोई किया तो आप दे सकते हैं, अन्यथा इसको छोड़ सकते हैं। आपको अपना जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, दिव्यांग है तो दिव्यांग प्रमाण पत्र, वो सब देने के बाद यहाँ से सेव करेंगे। ये सभी डॉक्यूमेंट ही आपको देने की ज़रूरत होगी। तो अभी मौका है, आप जल्द से जल्द डॉक्यूमेंट बनवाइए। इसका पोर्टल किसी भी समय लाइव हो सकती है। अप्लाई को लेकर वैसे पोर्टल तो लाइव है लेकिन अप्लाई का लिंक एक्टिव नहीं है। बाकी जैसे ही लिंक एक्टिव होता है मैं आपको ज़रूर डिटेल वीडियो के साथ आपको उपस्थित होकर जानकारी को उपलब्ध करवाऊंगा। बाकी इस वीडियो को आप शेयर करिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में इतना ज़रूर बताइए कि आप बिहार के किस ज़िले से बिलोंग करते हैं, किस ज़िले की भर्ती की आपकी इंतज़ार है, ताकि उस ज़िला के भी भर्ती को लेकर कोई अपडेट आए तो मैं अपडेट दे दूंगा। धन्यवाद, जय हिंद।